हेलो दोस्तों, RK Techsol में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक पिक्चर ट्यूब को चार्ज करके दिखाऊंगा और किस तरह से उस चार्जर को मैंने बनाया है वो भी मैं इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। तो यह है एक चाइ-, चाइना टीवी का पिक्चर ट्यूब जो कि हाफ डैमेज हो गया है, लाइट ज़्यादा नहीं आ रहा है। तो मैं आज इस वीडियो में उस पिक्चर ट्यूब को जो ये बेस है इसको मैं खोलकर यहाँ पर इसको चार्ज करके, इस फिलामेंट को चार्ज करके आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। तो यह है सर्किट, सर्किट बोर्ड नीचे रखा हुआ है। ये देखिए दोस्तों, ये पिक्चर ट्यूब कुछ इस तरह से डैमेज हुआ है कि इसमें लाइट कम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। आपको इस कैमरा से ठीक से दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन टीवी स्क्रीन पर इससे भी ज़्यादा कम लाइट है और थोड़ा बढ़ रहा है, थोड़ा घट रहा है, ठीक है। तो आज इस पिक्चर ट्यूब को मैं चार्ज करके आप लोगों को दिखाऊंगा। उसके लिए मैंने एक चार्जर रेडी किया है जो मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप एक पिक्चर ट्यूब को चार्ज कर पाएंगे, ठीक है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, तब जाके वीडियो आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। और अगर इस वीडियो को आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लो, साथ में मैं बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि इस तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस सर्किट को बनाने के लिए आपको चाहिए कुछ सामान जो मैं आज आप लोगों को दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो एक कैपेसिटर आपको चाहिए जो कि एक CRT TV में लगा हुआ रहता है, डेढ़ सौ यू एफ चार सौ वोल्ट का, ठीक है। इसको आपको ले लेना है उस सर्किट से। उसके बाद एक डायोड आपको ले लेना है फाइव फोर जीरो एट का, जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है, या फिर किसी सर्किट से आप इसको भी निकाल के लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये जो कैपेसिटर का ये प्लस है, प्लस साइड है और ये नेगेटिव साइड है, जो निशान दिया गया है वाइट निशान, ये नेगेटिव साइड है और प्लस साइड है। तो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों के साथ मैंने यहाँ पर 220 ओम का एक रेजिस्टेंस लगाया है। यहाँ पर दो लगाया है, क्वार्टर क्वार्टर वाट में हाफ वाट करके, ठीक है ना। तो यहाँ पर हाफ वाट का एक रेजिस्टेंस यहाँ पर आपको जोड़ना पड़ेगा नेगेटिव पॉजिटिव में एक साथ, ठीक है। उसके बाद जो डायोड है ये देखिए फाइव फोर जीरो एट का जो डायोड है उसका जो वाइट निशान है, देखिए वाइट निशान को आप यहाँ पर प्लस मानिए, प्लस मान के चलिए यहाँ पर, और ये जो कैपेसिटर का प्लस निशान है उसके साथ इसको सोल्डर कीजिए, ठीक है। और उसके साथ इस डायोड का जो ग्राउंड है इस साइड में एक टेन वाट का रेजिस्टेंस आप लोगों को लेना पड़ेगा मार्केट से, और उसको यहाँ से कनेक्ट कीजिए, ठीक है। और देखिए इतने तक आपको समझ में आ गया। अभी देखिए उसके बाद आपको चाहिए यहाँ पर देखिए एक मैंने यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर लगा लिया है जीरो बारह का, सात सात सौ पचास मिली एम्पियर का ट्रांसफार्मर है जीरो बारह का। उसके बाद यहाँ पर और एक चाहिए जो पंद्रह वाट का नाइट बल्ब है, फिलामेंट का बल्ब है, वो चाहिए आपको लोगों को, ठीक है। और उसके बाद एक बेस जो सीआरटी बेस है, यहाँ पर जो सर्किट मेरा पड़ा हुआ है इसमें बड़ा वाला बेस लगा हुआ है, तो मैंने यहाँ पर बड़ा साइज का जो बेस मिलता है उसको मैंने ले लिया है, ठीक है। दूसरा वीडियो में एक वीडियो में लाऊंगा, उसमें एक छोटा सा छोटा और एक बड़ा बेस को कैसे आप इस चार्जर सर्किट में लगा लगाएंगे उसका एक वीडियो मैं आप लोगों को बना के दिखाऊंगा। फिलहाल आज इस वीडियो में ये इस बेस के ऊपर मैं बना रहा हूँ। ये बड़ा वाला बेस है, इसमें नौ पिन होता है। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ पिन। नौ पिन में से ये फर्स्ट वाला और लास्ट वाला हमारा कोई काम नहीं, इसीलिए इसको मैंने साइड करके रखा है, थोड़ा सा डाउन कर दिया है, ठीक है, क्योंकि उसका हमारा कोई काम नहीं है। बाकी जो पिन है उसका हमारा काम है, वो मैं वीडियो में दिखाऊंगा किस तरह से यहाँ पर काम करते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, ये हो गया ट्रांसफार्मर का, जिसमें हम एसी इनपुट देंगे दो सौ बीस, एक सौ बीस वोल्ट। और यहाँ पर जो यहाँ पर देखिए जीरो बारह लिखा हुआ है, यहाँ से वोल्टेज आउटपुट होगा, ठीक है। ये वोल्टेज हमारा सीधा जाके सीधा यहाँ पर कनेक्शन हुआ है। ये जो इस बे, बेस का जो इस तरह से अगर देखेंगे तो एक दो तीन चार, तीन नंबर और चार नंबर पिन पे ये जाके जो डायरेक्टली जो यहाँ पर जीरो बारह वोल्टेज आ रहा है, मैंने यहाँ पर कनेक्शन किया है, क्योंकि ये जो पिन है ये वाला पिन है हो गया हमारा हीटर का पिन और ये हमारा ग्राउंड का पिन। हीटर और ग्राउंड एक साथ जो पिन होता है आप लोगों को पता ही होगा, तो उसके साथ मैंने इस ये दोनों वायर को कनेक्ट किया है यहाँ पर जीरो बारह वोल्टेज वोल्टेज देने के लिए, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद उसके बाद देखिए यहाँ पर दो एसी इनपुट का वायर हमारा बचा हुआ है और यहाँ पर मैंने एक एसी लीड ले लिया है जिसमें हम इसमें एसी सप्लाई करेंगे। और एसी सप्लाई का जो कनेक्शन ये ये ब्लैक वाला और रेड वाला जो वायर है उसको मैंने कहाँ पर कनेक्शन किया है देखिए, ये जो ये जो रेजिस्टेंस है टेन वाट का उसका एक एक पॉइंट से कनेक्शन किया है डायरेक्ट एसी, ठीक है, जिस जिसके जिसके थ्रू ये इस रेजिस्टेंस के थ्रू इस डायोड के साथ होके इस कैपेसिटर का पॉजिटिव साइड में आएगा। और उसके बाद ये पॉजिटिव वोल्टेज, ये देखिए यहाँ पर मैंने जो येलो वायर कनेक्ट किया है वो इस बल्ब का एक सिरा में जाके कनेक्ट कनेक्शन हुआ है, ठीक है। यहाँ से पॉजिटिव वोल्टेज इस बल्ब का एक सिरा में जाके कनेक्शन हुआ है और दूसरा सिरा से जो कनेक्शन हुआ है वो इस बेस का जो जी वन पॉइंट है उसके साथ जाके कनेक्शन हुआ है। जी वन बोले तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाला लेगा, फर्स्ट को हमने डाउन कर दिया है, जो सेकंड वाला लेगा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद देखिए यहाँ पर तीन वायर आपको आप लोगों को दिख रहा होगा। ये जो एक मेन सप्लाई से ब्लैक वायर, ब्लैक वाला ग्राउंड, ब्लैक वाला ग्राउंड और एक जो यहाँ ट्रांसफार्मर से आ रहा है जो एसी वोल्टेज यहाँ पर, मतलब यहाँ से एसी वोल्टेज डायरेक्ट आएगा एक एक सिरा से इस कैपेसिटर से होके और एक जो वायर हमने लगाया है इसमें ट्रांसफार्मर से आएगा और ट्रांसफार्मर का दूसरा वायर हमने कनेक्ट किया है इसमें, ये देखिए वो ग्राउंड के साथ हमने कनेक्ट किया है, ठीक है। ये चीज़ मैं फिर से आप लोगों को समझा दे रहा हूँ। एसी जो वायर है, एसी वायर से दो लीड यहाँ पर देखिए, एक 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 से तो यहाँ से एक रेजिस्टेंस होके इस डायोड का पॉजिटिव में आ रहा है और और एक सिरा सिरा जो ट्रांसफार्मर के ट्रांसफार्मर में जा रहा है, ठीक है। और दूसरा जो नेगेटिव वायर है वो कस्टमर वो इस कैपेसिटर का नेगेटिव पिन से जोड़ा हुआ है और उसके साथ ही और एक ये इस ट्रांसफार्मर का और एक और एक जो वायर बचा था उसके साथ जुड़ा हुआ है और ये नेगेटिव वायर और एक जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है ये जाके कैपेसिटर से जो नेगेटिव वायर आ रहा है उसको मैंने यहाँ पर जी टू जी टू जो पॉइंट होता है उसके साथ मैंने अटैच कर दिया है एक, एक पॉइंट और एक पॉइंट को मैंने यहाँ पर एक जंपर को निकाल के रखा है। इसी में काम होगा जो हमारा रेड ग्रीन और येलो सॉरी रेड ग्रीन और ब्लू जो कैथोड है उसको चार्ज करने के लिए ये जंपर हमारा काम आएगा, ठीक है। तो दोस्तों सर्किट का पूरा कनेक्शन आपको समझ में आ गया। तो मैं अभी इसको लगा के चार्ज करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो बेस था उसको हमने कनेक्शन कर दिया है इस फिलामेंट के साथ। उसके बाद ये जो जंपर बचा हुआ है इसको मैं पहले ब्लू वाला कैथोड पे लगा लूँगा इस तरह से। ये हमने ब्लू वाला कैथोड के साथ कनेक्शन कर दिया है। अब इसको सप्लाई देंगे, ठीक है, और स्विच को ऑन कर देंगे। अभी देखिए लाइट ऑन हो जाएगा धीरे धीरे। ये देखिए अभी कुछ देर तक छोड़ देंगे, धीरे धीरे चार्ज होता रहेगा, ठीक है। ये हो गया है, इसको अभी खोल लेते हैं। अभी इस पॉइंट को रेड वाला कैथोड पे लगा देंगे इसमें, ठीक है। फिर से इसको लाइन दे देंगे, ये बल्ब ऑटोमेटिक जलेगा जब ये जो इसके अंदर जो कार्बन कार्बन है, ये देखिए इसके अंदर कार्बन है, इसीलिए वो ब्लिंक हो रहा है। जब यह सही से चार्ज हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिक ग्लो करेगा, ठीक है। इसी के वजह से हमारा जो पिक्चर है वो धुंधला सा आ रहा था। अभी जो जो कार्बन था वो हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए धीरे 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 ये ग्लो हो रहा है। इस तरह से आप भी घर पर इस तरह से किसी भी पुराना फिलामेंट को चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। ठीक है दोस्तों, ये चार्ज हो गया है। अभी इसको निकाल लेते हैं। निकाल के अभी हम ग्रीन वाला कैथोड पे लगा देंगे, ठीक है। इस तरह से ये हमने लगा दिया है। अब इसको भी लाइन दे देंगे। ये देखिए अभी तक ग्लो नहीं है, अभी एक चांस से ये ग्लो हो गया है। इसका मतलब इसके जो ग्रीन कैथोड था उसके साथ कोई शॉर्टिंग या फिर कोई कार्बन उतना ज़्यादा नहीं था। देखिए स्विच ऑफ ऑन करने के समय एक ही टाइम पर बल्ब ग्लो हो रहा है, इसका मतलब इसके अंदर कोई शॉर्टिंग नहीं है। ठीक है दोस्तों, आप भी इस तरह से चार्ज कर सकते हैं। स्क्रीन टीवी का स्क्रीन में ऑन करके के बाद दिखा दे रहा हूँ क्या चेंज हुआ है। ठीक है, कितना अच्छा आ गया है। अभी मैं इसको थोड़ा सा इसका फोकस को बढ़ाऊंगा और घटाऊंगा। ये देखिए, ये देखिए कितना ज़्यादा फोकस आ गया है। ठीक है, खाली रेड और ग्रीन दिख रहा है, वो एडजस्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक। ये देखिए कितना अच्छा चार्ज हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में।